आप सभी का Jio Science में स्वागत है। मैं कमलेश कुमार, क्लास का ट्वेल्व का फिजिक्स का Objective Questions पुनः सेट Practice2 ज़बरदस्त Objective Questions लेकर आ रहे हैं, जो आप लोग क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा और पढ़िएगा और समझिएगा भी। क्वेश्चन किस ढंग से पूछा जा रहा है। Objective Questions आपके लिए बहुत यूजफुल और उपयोगी है। पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ध्यान देने वाली बात है, कर रहा है unit of epsilon unit of epsilon naught is. Epsilon naught का यूनिट क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ लिखा हुआ है पहला क्वेश्चन नंबर वन जो है कह रहा है यूनिट ऑफ एप्सिलॉन not. हम लोग पढ़ चुके थे एप्सिलॉन not का यूनिट क्या होता है, न्यूटन मीटर के पावर माइनस वन। ध्यान दीजिएगा, जो पहला ऑप्शन है गलत है। दूसरा फैराड पर मीटर, हम लोग एक फार्मूला पढ़े थे कैपेसिटेंस में, सी बराबर epsilon naught A by D. यहाँ से हम लोग निकाला था कि एप्सिलॉन not का एसआई यूनिट जो होता है वो फैराड पर मीटर होता है। आप लोग क्लास में कराया गया है, ध्यान दीजिएगा फैराड पर मीटर कहाँ है, तो ऑप्शन ढूंढा जाए। ध्यान दीजिएगा फैराड पर मीटर क्वेश्चन नंबर एक का, तो ऑप्शन नंबर ए गलत है। फैराड पर मीटर ऑप्शन नंबर बी सही है। कूलाम पर मीटर पर वोल्ट ये गलत है। फैराड पर फैराड मीटर ये भी गलत है। ध्यान दीजिएगा राइट आंसर क्या होगा, बी। अगला number question, question number two, S I unit of self induction. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एफ छूटा हुआ है, एफ सेल्फ इंडक्शन होगा। Is self induction हम लोग क्लास में पढ़े थे, सेल्फ इंडक्शन का एसआई मात्रक क्या होता है, तो पहला बात तो चार्ज का एसआई मात्रक होता है, कूलाम गलत है। फिर पोटेंशियल डिफरेंस का एसआई मात्रक वोल्ट है, ये भी गलत है। ओम जो होता है रेजिस्टेंस का एसआई मात्रक है, ये भी गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा, हेनरी। तो ऑप्शन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर का ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं थर्ड, क्या कहता है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड पढ़ाया जाए और जवाब दिया जाए। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि magnetic field of five tesla is equal to, एक टेस्ला, टेस्ला का कितने के बराबर होता है, तो एक टेस्ला जो होती है वो होता है वेबर, ठीक है, वेबर बटा मीटर स्क्वायर होता है। अब देखिए पाँच टेस्ला करा, पाँच टेस्ला, तो यहाँ पाँच से क्या करेंगे, गुना कर देंगे। अब देखेंगे पाँच वेबर बटा मीटर स्क्वायर कहाँ है, ठीक है। तो <coughs> क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब। अगला क्वेश्चन नंबर चार का पढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है, ध्यान देने वाली बात है। क्वेश्चन नंबर चार करा है the S I unit of unit for mu naught. Mu naught का मतलब है पेरमेबिलिटी, परमेबिलिटी।
परमिटिविटी एक होता है परमिटिविटी, इसका ऐसे ही मात्रक क्या होता है? पहला बात टेस्ला तो होता है मैग्नेटिक फील्ड का ऐसे ही मात्रक। दूसरी बात यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो म्यू नॉट का ऐसा ही मात्रक जो होती है वो होता है टेस्ला मीटर एम्पियर के पावर माइनस वन, ये होता है राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर चार का क्या होगा? बी होगा। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर पाँच को पढ़ाया जाए और ऑब्जेक्टिव जवाब क्वेश्चन दिया जाए। क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर फाइव करा the drift velocity V and applied electric field E of a conductor are related. हम लोग जानते हैं कि V V drift velocity directly proportional to E होता है, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा उतना ही ड्रिफ्ट वेलोसिटी होता है। तो राइट आंसर पहला ऑप्शन नंबर ए गलत है, बी राइट आंसर होगा, सी भी गलत है, डी भी गलत है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की ओर। क्वेश्चन नंबर छः क्या कहता है? Six number question, Brewster law is, Brewster law वाला फॉर्मूला हम लोग पढ़े थे, म्यू बराबर tan I P I P, mu refractive index है, ध्यान दीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर राइट आंसर क्या होगा? Option number B. Question number सात पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर सात क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सात क्या रहा है? The velocity of max, the velocity of light is maximum, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम ऑफ लाइट जो होती है, ध्यान दीजिएगा, यदि वैक्यूम जहाँ रहेगा तो पहले वैक्यूम चुनेंगे, यदि उसके बाद एयर रहेगा तो एयर चुनेंगे, परंतु यहाँ वैक्यूम पहला तो एयर दिया हुआ है, एयर देख लेते हैं वैक्यूम भी है कि नहीं। पहला ग्लास, ग्लास गलत आंसर, वाटर गलत आंसर। यहाँ देखिए एक दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर ऑप्शन सात में ए भी ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ देखिएगा ए भी है और यहाँ वैक्यूम भी है। अब वैक्यूम में सबसे ज़्यादा यूजफुल आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर होगा option number D, option number A क्या होगा? गलत होगा। वैक्यूम का मतलब होता है जहाँ पर किसी प्रकार का मीडियम ना हो। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, आठ, आठ क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ पढ़ा जाए, कह the transverse nature of a light wave, ठीक है, सपोर्ट इंटरफरेंस नहीं, इंटरफरेंस ट्रांसवर्स नेचर सपोर्ट नहीं करता है, रिफ्लेक्शन ये भी नहीं, polarisation this is right answer, dispersion ये भी नहीं। तो क्या होगा कि ट्रांसवर्स नेचर जो होती है वो पोलराइजेशन क्या करता है, सपोर्ट करता है। वहाँ पर बताया गया है परपेंडिकुलर होता है, बहुत सारा प्रोसेस है जो क्लास में कराया गया था। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन क्या कहता है, question nine, question nine diffraction was discovered by, diffraction किसके द्वारा डिस्कवर्ड किया गया, तो ये है गैरीमाल्डी, ग्रिमाल्डी, ठीक है। यंग्स थॉमस ये भी नहीं है, मालूस या हाइगन्स ये गलत आंसर है। ध्यान दीजिएगा, यदि आप Optics का लेक्चर नहीं पढ़े होंगे तो मेरे चैनल पर मेरे ये, इस, इस वीडियो की सहायता से डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ रहेगा और इस लिंक के माध्यम से क्या कर लीजिएगा, आप क्वेश्चन नंबर Optics के बारे में पढ़ सकते हैं पूर्ण रूप से।
अगला क्वेश्चन नंबर टेन, टेन पढ़ा जाए, टेन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। Question number ten, which of the following is use to optical fibre. Optical fibre के लिए क्या यूज करना होता है? रिफ्लेक्स, ऑप्टिकल फाइबर जो है वो किसके लिए यूज होगा? इन रिफ्लेक्शन, स्कैटरिंग नहीं, टी आई आर, ध्यान दीजिएगा टी आई आर के लिए होता है, जो Total Internal Reflection है, ध्यान देने वाली बात है। Option number T I R total internal reflection of light जो है वो ऑप्टिकल फाइबर होता है। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह ध्यान देने वाले ग्यारह का क्या क्वेश्चन पढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह करें एक short sightedness person use for clear vision. Short sightedness के लिए क्लियर देखने के लिए कौन सा लेंस का उपयोग करना होगा? पहला convex lens, convex lens, उसका कॉनकेव लेंस। हम लोग को पता है कि शॉर्ट साइटनेस के लिए कॉनकेव लेंस का इस्तेमाल करता है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का right answer option number B. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, de Broglie equation state that, de Broglie किसके लिए होता है? तो हम लोग जान चुके हैं डी ब्रोगली जो होता है वो डुअल पार्टिकल नेचर के लिए भी होता है, उसके बाद वेव नेचर के लिए भी होता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा पार्टिकल नेचर के लिए, और इसी दोनों नेचर को हम लोग कहते हैं डुअल नेचर। तो राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर बी गलत है, ऑप्शन नंबर सी भी गलत है, ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, the charge of a photo electron is, photo electron पर चार्ज कितना होता है? देखिए सारा दिया हुआ है और वैल्यू बहुत ज़्यादा दिया, वन पॉइंट सिक्स दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम होता है। ध्यान देने वाली बात है, उन्नीस कुलाम। यहाँ तो कोई ऑप्शन नहीं है। तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? डी होगा। ऑप्शन नंबर ए गलत, ऑप्शन नंबर बी गलत, ऑप्शन नंबर सी गलत। राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो, डी होगा राइट आंसर, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा चौदह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। चौदह नंबर क्वेश्चन को पढ़ाया जाए और समझा जाए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Question number fourteen, question number fourteen का क्या है? The energy of emitted photo electron depend upon, energy of photon किस पर डिपेंड करता है? तो हम लोग पता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट नहीं, वेवलेंथ पर भी नहीं, तो हम लोग वर्क फंक्शन पर डिपेंड करता है। राइट आंसर क्या होगा? चौदह नंबर क्वेश्चन का सी होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग पंद्रह पढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का कहता है Kirchhoff second law are use conservation of energy. ध्यान दीजिएगा किरचॉफ फर्स्ट लॉ जो है वो चार्ज पर डिपेंड करता है, जो करंट उत्पत्ति करता है। दूसरी बात है किरचॉफ सेकेंड लॉ जो होता है वो हमेशा एनर्जी पर डिपेंड रहता है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के सिद्धांत पर काम करता है। तो ऑप्शन नंबर ए गलत, ऑप्शन नंबर बी सही, ऑप्शन नंबर सी गलत, ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, question number sorry question number सोलह पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह पढ़ा जाए, करा which of the following series hydrogen atom in visible light. Visible light के लिए जो सीरीज होता है वो बाल्मर सीरीज होता है, ध्यान दीजिएगा। तो लाइमन सीरीज खत्म, Balmer series option number B, उसके बाद सारा का सी ऑप्शन गलत, डी ऑप्शन भी गलत।
अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सत्रह पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कहता है, कहता है which of the following, question number सत्रह को पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। Question number seventeen, which of the following not a fundamental particle. Fundamental particle जो होता है वो प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन होता है। देखिए न्यूट्रॉन ये सही है, उसके बाद नहीं कह रहा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा ये वाला जो कह रहा है नहीं कह रहा है, तो फोटॉन भी सही है और इलेक्ट्रॉन भी सही है। तो राइट आंसर क्या होगा, फंडामेंटल पार्टिकल कौन नहीं है, अल्फा पार्टिकल। तो राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर एटीन का, क्वेश्चन नंबर एटीन पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कहता है, कह रहा है beta ray are deflected in, beta ray deflect करता है किस में, ग्रेविटेशनल फील्ड में, गलत है। हम लोग जानते हैं कि बीटा रे जो होता है डिफ्लेक्शन करता है इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्शन करता है, इसका मतलब दोनों में होगा। तो पहला ग्रेविटेशनल फील्ड गलत है, फिर है ओनली फॉर मैग्नेटिक ये भी गलत है, ओनली फॉर इलेक्ट्रिकल फील्ड ये भी गलत है। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन बहुत आसान है। अगला से ये सेट बहुत इंपॉर्टेंट भी है, बयालीस क्वेश्चन का ये सेट है। आप लोग बयालीस तक आराम से ऑब्जेक्टिव कीजिएगा, अवश्य ऑब्जेक्टिव आपका लड़ने वाला है Bihar Board के लिए। क्वेश्चन नंबर हम लोग उन्नीस पढ़ाया जाए, उन्नीस क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है the logic gate show in figure. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है इस प्रकार से लॉजिक गेट है, जो दो गो इनपुट है और एक आउटपुट है। ध्यान दीजिएगा जब ऐसा गेट रहेगा तो समझ जाएगा ये फिगर जो दिया हुआ है वो और गेट का है। किस गेट का है, और गेट का है। एक ऐसा फिगर दिया हुआ रहेगा इस प्रकार से, ठीक है, बनाया हुआ रहेगा, तो ये जो गेट कहलाता है वो एंड गेट का कहलाता है। और जो एक ऐसा फिगर रहेगा इस प्रकार से बना हुआ और यहाँ पर एक जीरो के जैसा दिखाया हुआ रहेगा और ऐसे खींचा हुआ रहेगा, तो समझ जाएगा ये जिसमें सिंगल इनपुट हो आउटपुट भी सिंगल हो, तो समझ जाएगा नॉट गेट है। तो ये वाला जो गेट है ये किसका गेट है, तो नॉर गेट का है। तो राइट आंसर क्या होगा, ए हुआ। यहाँ क्वेश्चन ये है, फिगर ड्रॉ किया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर बीस ध्यान देने वाली बात है, which of the following is not charges, charge कौन क्वांटिटी जो है चार्ज नहीं है, बीटा पर चार्ज होता है। तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि फोटोन पर कोई चार्ज नहीं होता है। राइट आंसर क्या होगा, बीस का ए होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या कहता है, पढ़िए आप लोग ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को लगातार इसी प्रकार से बारी बारी से क्वेश्चन को प्रैक्टिस कराया जाएगा जो आपके Bihar Board के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, यदि आप नए हो चैनल पर तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फुल सपोर्ट करें, क्योंकि आपका सपोर्ट ही हमारे चैनल के माध्यम से आपके पास वीडियो लगातार जाता हुआ दिखाई देगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस पढ़ा जाए। वोल्ट मीटर मेजर्ड, मेजर किसके तो वोल्ट मीटर किसके द्वारा मेजर कहता है? तो हम लोग पता है कि वोल्ट मीटर जो होती है वो एक एम मीटर होता है। एम मीटर जो होती है वो पोटेंशियल, एम मीटर जो होता है वो करंट के लिए होता है, पोट-, और पोटेंशियल डिफरेंस के लिए वोल्ट मीटर होता है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। ये सारा बाकी के बाकी ऑप्शन क्या चाहिए, गलत है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस को पढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है potential energy of a charge conductor is. हम लोग जानते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी जो होता है वन बटा सी बी स्क्वायर पढ़ चुके हैं कंडक्टर के कारण। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला जानते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस का। तेईस क्या कहता है, ध्यान देने वाली बात है। क्वेश्चन नंबर तेईस करा one ampere is equal to, one ampere is equal to, ampere आ गया, आई बराबर क्या होता है फार्मूला क्यू बाटे टी होता है। क्यू का मतलब हुआ कुलम, इसका ऐसा यूनिट, टी का मतलब हुआ टाइम, टाइम का ऐसा यूनिट सेकेंड। देखिए कुलम सेकेंड कहाँ है, तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए ही मिल गया, बाकी का सारा का सारा ऑप्शन क्या चाहिए, गलत है। अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस पढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कहता है, कह रहा है क्या कि the dielectric constant of a water, water का एक्चुअल में डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट जो होती है, ध्यान दीजिएगा, वो अठहत्तर पॉइंट फोर होता है, परंतु इसके आसपास कोई भी वैल्यू दिया हुआ रहेगा, ऐसा नहीं दिया हुआ है। तो यदि आपको अस्सी दिया हुआ है, उनासी दिया हुआ है, तो राइट आंसर यही मारेंगे अस्सी। यदि ये वैल्यू दिया हुआ रहता तो हम लोग यहाँ पर अठहत्तर पॉइंट फोर देखते। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का पढ़ाया जाए। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ध्यान दीजिएगा बारीकी से। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है which of the following is correct for the capacity of a parallel plate capacitor. हम लोग को पता है कि दो प्लेटों के बीच में जो कैपेसिटी होती है वो epsilon naught A by D होता है। अब देखिए epsilon naught A by D है कहाँ, तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में epsilon naught A by D है, ऑप्शन नंबर बी गलत है, ऑप्शन नंबर सी भी गलत है, ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। आप लोग ध्यान देते चलिए, क्वेश्चन को बारीकी से पढ़ते चलिए और ऑप्शन को भी ध्यान से दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये आपके लिए ऑब्जेक्टिव है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या कहता है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर छब्बीस को पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या कहता है, करे which of the following represent the alpha decay. Alpha decay को दिखाने का तरीका है जेड यहाँ ए, उसके बाद क्या, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर छब्बीस करा अल्फा करा which of the following represent the alpha decay. Alpha decay दिखाने का तरीका क्या चीज़ है, तो एक्स यहाँ पर रहेगा, जेड यहाँ ए, ऊपर में एटॉमिक मास जिसको बोलते हैं, उसके बाद समीकरण, उसके बाद वाई, उसके बाद जेड माइनस टू और A minus four, A minus four plus helium का एटॉमिक नंबर और उसका एटॉमिक मास। देखिए ये ऑप्शन कहाँ है, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया क्योंकि फोर फोर है, option number B right answer होगा। बाकी का सारा का सारा ऑप्शन क्या चाहिए, गलत है। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का राइट आंसर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कह रहा है question number the heat produce in a conductor of resistance are due to flow of current I for time T. ध्यान दीजिएगा, अब टाइम टी में है तो हम लोग पता है कि हीट का फॉर्मूला होता है एच बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है। देखिए आई स्क्वायर आर टी का पहला ऑप्शन तो गलत है, I R T लिखा हुआ है। दूसरा option I square R T लिखा हुआ है, ये भी गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा, option number C I square R T लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। अगला क्वेश्चन नंबर छब्बीस अट्ठाईस है, सत्ताईस के बाद अट्ठाईस क्वेश्चन नंबर, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या कहता है, कह रहा है the value of green colour code of a carbon resistance. Green colour का कार्बन रेजिस्टेंस कितना होता है उसका वैल्यू बताना है। तो दस के पावर हम लोग पता है, याद करने के टेबल था, दस के पावर इसका जो ग्रीन नंबर है कलर कोडिंग का कार्बन रेजिस्टेंस का कितना है, फाइव है। यदि मल्टीपल नंबर का था तो दस के पावर कितना था, फाइव होता, ध्यान दीजिएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के बाद उनतीस, उनतीस पढ़ाया जाए, ध्यान दीजिएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, पहला नंबर क्वेश्चन उनतीस का, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन उनतीस का, expression a force on the charge Q moving with the velocity V in a magnetic field. देखिए मैग्नेटिक फील्ड की बात आता है तो हम लोग Q into V cross B बराबर फॉर्मूला पढ़ चुके हैं, मैग्नेटिक फोर्स बराबर। देखिए ऑप्शन कहाँ है, तो option number A right answer होगा। अगला करा क्वेश्चन नंबर तीस का, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर तीस क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर तीस पढ़ा जाए, S I unit of magnetic pole strength. ध्यान दीजिएगा मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ का एस आई यूनिट क्या होता है, एम्पियर मीटर। ध्यान दीजिएगा ampere metre. Magnetic pole strength का एस आई यूनिट क्या होता है, एम्पियर मीटर, एम्पियर मीटर। और मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का एस आई यूनिट क्या होता है, ampere metre square. Magnetic dipole moment का S unit ampere metre square और मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ का एस आई यूनिट एम्पियर मीटर। देखिए ऑप्शन नंबर ए गलत, ऑप्शन नंबर बी भी गलत, न्यूटन बटा एम्पियर मीटर है। Right answer option number C ampere metre, ये भी गलत है। क्वेश्चन नंबर हम लोग पढ़ाया जाए क्वेश्चन नंबर इकतीस का क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस का पढ़ाया जाए।
कर the value of a angle of D at magnetic pole of the earth, magnetic pole of the earth, ध्यान दीजिएगा एंगल ऑफ डी हम बताए थे कि मैग्नेटिक पोल की बात आएगा तो 90 डिग्री और इक्वेटर की बात आएगा तो 0 डिग्री। मैग्नेटिक पोल की बात आएगा तो 90 डिग्री और इक्वेटर की बात आएगा तो 0 डिग्री लेंगे। तो मैग्नेटिक पोल की बात आ गया तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। सारा का सारा ऑप्शन का चाहिए ये गलत है। अगला करा one milli henry is equal to, one milli बराबर वैल्यू होता है दस के पावर माइनस थ्री होता है, दस के पावर माइनस थ्री। तो देखिए दस के पावर माइनस थ्री कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर ए गलत, ऑप्शन नंबर बी गलत, ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग पढ़ाया जाए तेरह का तैंतीस का, कर which of the following correct. ध्यान दीजिएगा सारा में देखिए जो हम लोग को डेसिमल नंबर है बाद में सारा का सारा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का देखिए डेसिमल नंबर बारह, यहाँ भी, यहाँ भी बारह, यहाँ भी बारह, यहाँ बारह को हल कर लीजिएगा पहले, बारह को आराम से हल कीजिएगा। यहाँ देखिए दो से लगाएंगे भागा, दो छक बारह हो गया, देखिए दो से लगा रहे हैं, दो छक बारह, शेष कट गया पूरा, तो हम यहाँ पर जीरो, शेष कटेगा तो हम लोग क्या लिखेंगे, शेष कटेगा तो यहाँ पर जीरो बचा कुछ नहीं, यहाँ से दो लगाएंगे, दो तिया कितना होगा छः, फिर कुछ नहीं बचा जीरो बच गया, फिर दो से लगाएंगे तो दो एकम दो, क्योंकि दो लिखेंगे तो घट के एक ही आएगा, तो यहाँ शेष बच गया वन। जब कटेगा नहीं तो वन लिखना है, जब कट जाएगा तो जीरो लिखना है, तो बच गया वन वन जीरो जीरो। अब देखिए इसको यदि मान लीजिए फिर से हम हल करना चाहते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, देखिएगा अभी लाए वन वन जीरो जीरो, देखिए ये राइट आंसर हो गया ग्यारह सौ, इसका बेस कितना ले रहे दो। यदि मान लो इसका सहारा लेकर हम लोग इसको लेना चाहते हैं, आप लोग क्लास में बताया हुआ है, ध्यान दीजिएगा इस सारे बातों को। यहाँ से question decimal number binary number से हंड्रेड परसेंट रहेगा, इसमें कोई दुविधा होने वाली बात नहीं है। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। चौंतीस number question, which of the following is correct for fundamental logic gate. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर लॉजिक गेट, यहाँ पर जी छूटा हुआ लॉजिक गेट होगा। तो हम लोग पढ़ चुके हैं एंड गेट, नॉर गेट, ध्यान दीजिएगा AND gate, logic gate, logic gate कौन कौन है, एंड गेट हो गया, फिर और गेट हो गया, नॉट गेट हो गया, ये तीन को फंडामेंटल गेट है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन को चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पैंतीस, कर which of the following not charge, कौन चार्ज नहीं है, फिर वही क्वेश्चन आ गया। तो फोटोन पर कोई चार्ज नहीं होता है, इन पर चार्ज होता है, गलत। नॉट करा है किस पर चार्ज नहीं होता है, तो राइट आंसर क्या होगा, फोटोन होगा, इस पर चार्ज होता है, ये गलत है, इस पर भी चार्ज होता है, ये गलत है, ऑप्शन नंबर डी भी का चाहिए गलत है। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर क्या छत्तीस की ओर। छत्तीस का क्वेश्चन क्या कहता है, कर the value of yellow colour is colour is colour of a carbon resistance. Yellow colour का कार्बन रेजिस्टेंस कितना होता है? ध्यान दीजिएगा वहाँ पर ग्रीन था, पाँच था। येलो कलर का जो कार्बन रेजिस्टेंस होता है वो होता है कितना होगा, याद कीजिए जो क्लास में कराया हुआ था, चार होता है इसका। तो राइट आंसर क्या होगा, डी होगा। अगला चलते हैं क्वेश्चन सैंतीस का, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर सैंतीस आ गया Boolean algebra expression for a OR gate. OR gate का भी जस्ट पिछले ऑब्जेक्टिव में करवा चुके हैं। और गेट का क्या होता है, बुलियन अलजेब्रा ए प्लस बी होता है। ध्यान दीजिए इस पर वार लगा देंगे तो नॉट का साइन हो जाएगा, जो नॉर गेट का सिंबल है। तो सैंतीस का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर उनचालीस। बहुत जल्दी क्वेश्चन हम लोग बयालीस तक पहुंचने वाले हैं। क्वेश्चन को लास्ट तक देखा जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछला ऑब्जेक्टिव भी करवाया हुआ है सेवेंटी, उसको भी देख लीजिएगा आप लोग। यदि आप इस वीडियो पिछले वाले वीडियो को नहीं देखो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ रहेगा पिछले वीडियो का, उसको अवश्य देख लीजिएगा। हम लोग यहाँ चार से पाँच, तीन से चार सौ ऑब्जेक्टिव करवाने वाले हैं, वहाँ पर कन्फर्म है ये ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत यूजफुल साबित होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग पढ़ते हैं उनचालीस का। देखिए एक वन डबल जीरो वन, इसको हम तोड़ते हैं वन फिर जीरो फिर जीरो वन। ध्यान दीजिएगा इसका पावर जीरो बैठा दिया, प्लस कर दिया, इसका गुना करके इसका पावर वन कर दिया, इसमें कर दिया, इसके बाद गुना कर दिया और दो, और इसका पावर टू कर दिया, प्लस कर दिया, यहाँ पर कर दिया दो के पावर क्यू। देखिए ये वैल्यू जो है ध्यान दीजिएगा, इसका वैल्यू आएगा वन, यहाँ पर तो ये जीरो हो गया, यहाँ पर जीरो हो गया, दो के पावर तीन का मतलब आठ, और इधर से एक, तो इसका मतलब नौ आएगा। तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अड़तीस का जो होगा वो नौ, और उसका बेस कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, सी होगा। अगला क्वेश्चन उनचालीस का हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर उनचालीस को पढ़ाया जाए। कर रहा है which of the following is correct refractive index of a mean colour, yellow colour का। मीन कलर के लिए ध्यान दीजिएगा, हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। Refractive Index निकालना है, मीन वैल्यू, ठीक है। तो हम लोग पढ़ चुके हैं म्यू आर और प्लस म्यू भी बटा टू। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस का पढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस को पढ़ा जाए। करा which of the following eye effect is remove to convex lens. Convex lens के द्वारा कौन से आई इफेक्ट को दूर किया जाता है? तो Farsightedness पढ़ चुके हैं, कॉनकेव के द्वारा Nearsightedness होता है, Presbyopia होता है, वो होता है दोनों बाईफोकल लेंस के द्वारा अस्टिग्मेटिज्म जो होता है, और साइलेंड्रिकल, इसका जो होता है साइलेंड्रिकल लेंस, ध्यान दीजिएगा साइलेंड्रिकल, इसका जो होता है बाईफोकल लेंस, बाईफोकल लेंस, और इसका जो होता है ये कॉनकेव होता है, कॉनकेव, ठीक है, ध्यान देने वाली बात है। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो गया। क्वेश्चन नंबर चालीस का पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चालीस ध्यान दीजिएगा, करा which of the following relation रिलेशन, यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आई छूटा हुआ है, I relation is correct for dispersive power. Dispersive power का रिलेशन क्या होता है, mu V minus mu R बटा म्यू वाई माइनस वन। देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है गलत है, ऑप्शन नंबर बी भी गलत है, ऑप्शन नंबर सी भी गलत है। यहाँ ध्यान दीजिएगा ये जो बिंदु है यहाँ पर माइनस ही है, ध्यान दीजिएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, डी होगा। अगला क्वेश्चन अंतिम ध्यान देने वाली बात है, क्वेश्चन नंबर बयालीस, लास्ट और अंतिम question, which of the following is maximum penetrating power. सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर किसका होता है, तो गामा रे का होता है। उसके बाद कौन सा रे होता है, बीटा रे का होता है। उसके बाद कौन सा रे, एक्स रे होता है। ध्यान दीजिएगा सबसे हाई पेनिट्रेटिंग पावर क्या होता है, गामा रे का होता है। तो आप लोग को सेकेंड सेट बयालीस क्वेश्चन को करवाया गया। अब बयालीसों को ऑब्जेक्टिव को ध्यान से आप लोग देखिएगा, बहुत यूजफुल है, बहुत उपयोगी आपके लिए एग्जाम के लिए होगा, क्योंकि दो तारीख को फिजिक्स का टेस्ट होगा बिहार बोर्ड, ये मालूम होगा। इसलिए ऑब्जेक्टिव को अवश्य एक बार एक नज़र देखिएगा, जो आपके लिए दो तारीख का बहुत यूजफुल साबित होगा, ध्यान देने वाली बात है। तो इस चैनल पर बने रहने के लिए आपका समय शुभ हो। जय हिंद।